नम्हाइशार दोसों आफ शबी का बहुत बहुत शबागत है। जो सो आज को यह है विडियो आप शबी के लिए बहुत ही जदा महत्पुन और आपके आने वाले भोईश के लिए बहुत ज़दा खाश रहने वाले हैं। जो से इसलिए आपके बूल कर भी मिषणा करें और अदर बमाँ हैं-दर दोसलि में आपके जीओन की ही कुछ ऐसी सचाई बताने वाले हैं आपके जुनकाल में धुलिख निदों, करने रिलियिव हैं .. तो आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी की ही एक एशिक खास्यत है आपको दिखावा करना बिलकुल भी पशन नहीं आता जियां दोस्तों आप लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोस्तों इसका एक रीजन यह भी है कि जब भी आप बहुत खुश होते हैं और दोसुनों चे अपनी खुशी जाहिर करते हैं तो दोसुन कुछ ना कुछ ऐसा संकट आपके उपर जरूर आता है जिससे आपकी खुशी दुख में बदल जाती है इसलिए दोस्तों आप लोग जो है जादा दिखावा और खुशी जाहिल नहीं करते इसलिए जादे दोस्तों आपको बता दिए कि आप लोग अपने वैभार में बहुत ही मरदार रहते हैं इसलिए शारी गर्ष जो है आपकी नेचर को पशंद करती है और आपको यशी लग्यां भी पशंद है जो कि creative field में होती है और दोस्तों जिन में ज़्यादा attitude भी नहीं होती है दोस्तों आप लोग दिल के इतने अच्छे होते हैं कि आप लोग दोस्तों की खुशी में अपनी खुशी देखते हैं शाथी दोस्तों आपको बिठा दे कि आप लोग दोस्तों को पहले खुश रखते हैं फिर अपना खुशी देखते हैं चाहे आपके उपर कितना भी tension और कितना भी चिंता हैं क्यों नहों आपका वेवार शभी को बहुत ज़्यदा पशन होते हैं और शभी लोग आपके उपर बहुत जल्दी आकरशित होते हैं ये दोस्तों आप लोग मुद्दिवान होने के शाथ साथ वेवार कुशल भी होते हैं एक बाद आपकी और है कि आप जब भी दुख्य होते हैं तो दोस्थों आप लोग किशी जबी अपने दुख का कारण जल्दी नहीं बताते हैं आप अपनी अपना जो दुख है जल्दी किसी से भी शेयर या परियों के सार्ण नहीं करते हैं और चुप-चाप आप अकेले ब बताईएगा दोस्तों इसके शाधिम आपको बता दें कि बहुत बार आके शाधिशा हुआ है कि आपको अपने ही लोग बहुत ज़्यादा दुक पहुंचाते हैं जियां दोस्तों यानि कि आप लोगों को अपने करीबी लोग ही जो है वो ज़्यादा तर कष्ट देते हैं द लेकिन दोस्तों दुख तो आपको तब होता है जब आपके अपने ही करीबी लोग आपको दुख पहुंचाते हैं, आपके शाथ बुरा वैवार करते हैं, आपके शाथ ऐसा अक्षर देखा गया है, आपका बहुत बार अपमान भी हुआ है, आपकी मान शमान को अपने ही लो कब तक या जालिम दुनिया आपका फाइदा उठाते रहेगी आपको धोखा कब तक मिलता रहेगा ज्यादोसों आखिर कब तक आपकी इमोशन की आपकी फिलिंग की कदर नहीं होती आपके जियोन में अभी तक आपको वाश्रफलता नहीं मिल पाई है जिसके लिए आप कारी कर रहे हैं जिसके लिए आप जी रहे हैं जे दोसों आपको हर चीज में शंगर्श का शामना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्श से ही पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वह भी बहुत शंगर्श और आपकी कड़ी महनत से ही आपको प्राप्त हुई ह दोसों आपने किशी से भी अपने किशी से भी यह चीजें नहीं मांगी है कोई भी खेरियत से आपको यह चीज नहीं मिली है दोसों आपने बहुत ही मेहनत करके खुद की दिन रात एक करके जाग जाग कर आपने जो भी शपलताएं हैं उन्हें हाशिल किये हैं लेकिन दोस्तों फिर भी यह दुनिया आपकी शुपावनों की कदर नहीं करती और दोस्तों आपको थोड़ी शी शफलता क्या मिल जाती है कि यह दुनिया आप से जनने लगती है आपको नीचे गिराने की कोसिज करने लगती है पिछले कुछ शालों से आपकी आर्थी की सित और शे कभी भी आपको नहीं पूछा, आपको मन समान नहीं किया, उपर शे आप से यह लोग मिठा मिठा बात करते हैं, लेकिन अंदर शे ही यही लोग आपके उपर क्या करते हैं, यह तो आपको खुद पता ही होगा, यह दोसों आप भी इनके बारे में अच्छी तरीके से जानती हैं, यह लोग अंदर शे आप शे नफरत भी करते हैं, यह दोसों इसका यह यह कारण हो शकता है, कि आप लोग जो होते हैं, वो बहुत ही शाफ दिल के होते हैं, यह दोसों आप लोगों की जो भी बात होती है, वो बिल्कुल ही शाफ शाफ मूँ पर होती है, लेकि दोस्तों आप अपने दिल में कोई भी पाप नहीं चुपाते हैं जैंदोस्तों अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते और इसी वयवार के चलते लोग आपको अंदर ही अंदर पशन नहीं करते दोस्तों मैं आप शी कहना चाहूँगा कि आप यह आदत को बि अलग बनाती है आप पर हमेशा से लोग अलग अलग इंजाम भी लगाते हैं आपने जिसको अपना मान शमान दिया है उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शात छोड़ा है दोस्तों आप हमें कमेंड में बताईएगा क्या मैं गलत बहुरा हूं आपने जिनका भी शात दिय है आज वह आपके शात खड़ा है क्या वह आपको पुछता है क्या वह आपकी मुश्किल समय में आप से कंदी मिलाकर खड़ा है क्या जिन दोस्तों इन शबी का जबाब मिलेगा नहीं दोस्तों आप विल्कुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दोस्तों गरहों की गोचर की सिती के शाथ बहुत यह अच्छा रहने वाले हैं और आने वाले शमय में आपका भी जिवन पावश्य बदलेगा और आने वाला शमय आपके लिए कुछ इस परकार चैंज होने वाली है जिसे दोस्तों आपके जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है जिसे दोस्तों हम आपको बता दें कि बगवान शुन्देव का अश्रबाद अब आने वाले शुवे में आपके उपर पढ़ने वाले है एक बात यह भी है दोसों ने आप जरूर ध्यान से सुनिएगा कि बगवान शिंदेब नियाय की देवता है जो लोग अनियाय करते हैं बगवान शिंदेब उन्हें कतई जहर वाले शाजाएं देती है जिन्होंने भी आपके इशाथ गलत किया है जिन्होंने भी आपका अपमान किया है और दोसों जिन्होंने भी आपको ठेश पोँचाई है दोसों उनका हिशाब भगवान शिरदेप अविश्क करेंगे आपको इशर प्तना करना है कि आपको इस एशा लोगों शे दूरी बना कर रखने है जिया हाँ दोस्टों इस बात को आप जरूर ठाण लें कि आपको इसे लोगों से बात बिल्कुल भी नहीं करनी है होश्यके तो आप इन शे अपना रिस्ता ही तोड़ दें जिया दोस्टों लेकिन अगर कोई इसी बात है कि आप इसी रिस्ता नहीं तोड़ सकते हैं आपकी बहुत करीबी लोग है यानि कि आपका भाई है, आपका बहन है या फिर आपकी शिस्याल पक्च कि कोई भी वियक्ति ही क्यों ना हो जैए दोस्थों, आपकी पत्नी अगर आप शेद दूर नहीं जा रही है तो दोस्थों, आप इतना तो कर ही शक्ते हैं हद होती है और कोई लिमिट होती है कोई शीमा होती है शादी दोसों आपको बता दें कि जब ऐसे लोग आप से तमिश्य बात नहीं करते हैं आपका दर्द नहीं समझते हैं आपकी फिलिंग्स को ठेस पहुचाते हैं यों के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते हैं तो दोसो दोसों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है शिर्फ आपको इनसे दूरी बना कर रखनी है जिया दोसों बात सित आपको इनसे बिल्कुल ना करना है और साधी दोसों आपको बताती है कि आपको निराश होने की कोई भी आफशकता नहीं है तो दोसों जब भी आपके शा के लिए भगवान शुर्देव आपके कारियों में आपके शाहत रहते हैं यह दो सो बिल्कुल याप सच्छे मन से जिस परकार अपने हमेशा याद किजीगा तो यह आपके तो दोसों यह आपके जुनकाल में हमेशा शुबकार ही आपको देने वाले होगी दोस्तों अंत में आप शुबस यही निवेदन हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा शाथी बैल आइकन को पेश करकी और पर